फेस्बुक पिक्सल क्या होता है इसका यूज क्या है उसको कैसे यूज कर सकते हैं इसके प्रोज क्या है इसके एडवांटेजिस क्या है यह हम आज वीडियो में समझेंगे हलो गाइस मैंने में सिमान शुतिवारी वेलकुम डिव डबले स्क्रिप्टेग यूट्यूब चैनल तो गई जैसे मैंने वला फेस्बुक पिक्सल है क्या फेस्बुक पिक्सल एक छोटा सा कोड होता है इसके पीस ओफ कोड जो हमको वैप साइट पे लगाना होता है लाइक पर दे परपस आउफ रिमार्कटिंग और डिटर्गेंट उड्येंज मतलब हम हमारी ओडियंस को कैसे मैजर कर सकते हैं उनकी एक्तिविटी को अनलाइज कर सकते हैं उसके बाद हम उसको री टारगेट करके हम अपनी अच्रिजल भासकते हैं यह कंसेट जो होता है कि थूर कर सकते हैं या फिर पार्टनर इंटिग्रेशन की थूर कर सकते हैं अब इसका यूज क्या है अब इसमें क्या होता है कि आप अपनी वैप साइड में जितने भी आपके बटन्स होते हैं बटन्स को आप ट्रिगरिंग पर लगा सकते हैं कि अगर कोई यूजर आपकी वैब साइट पर आया है अगर उसने उस बटन पर क्लिक कर आए तो डारेक्ट लिए आप उस ओडियन्स को भी री टारगेट कर सकते हैं इनदस्री की बात करें गास तो यहां पर इंडस्री आप कोई सी भी ले लिजें सर्विस बेस इन।айтесь और आज की डेट में पिक्सल को इतना कोई नहीं जानता है या इसको प्रॉपरिली यूज कर पाता है reason reason यह होता है कि like people aware नहीं है pixel के बारे में और आप इसको कैसे integrate कर सकते हैं integrate के बाद आप कैसे use कर सकते हैं अपनी advertisement में यह scenario अभी तक यहाँ पर किसी को clear नहीं है that's why like facebook pixel अभी इता known नहीं है audience के बीच में या फिर advertiser के बीच में या फिर बिजनस के बीच में आप कह सकते हैं अब इसके कुछ advantages देखते हैं facebook pixel के दुरू आप क्या कर सकते है facebook pixel के दुरू आप audience बिल्ट कर सकते है अब audience में दो चीजे होती है guys पहला होता है custom audience दुसरा होता है lookalike audience अब custom audience क्या होता है custom audience in the sense like SE audience जो आपकी website से interact करी है आपकी website पर जो भी activity हुई है या आपके business से जो भी audience interact हुई है उस audience को वापस से आप retarget कर सकते हैं यह होता है आपका custom audience, lookalike audience क्या होता है, it's a kind of a similar audience, मतलब ऐसी audience जो आपकी business के साथ interact करी है, वैसी ही और audience आपको बनाना है, तो आप उसको कहते है lookalike audience, बट यह सारा scenario तब होता है, जब आप Facebook pixel को integrate करते हैं अपने website के अंदर या अपने application के अंदर, तो जाकर आप इतनी सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, otherwise ऐसे नहीं कर सकते हैं, अब आपको guys, आपके last चीज़ बताता हूँ, Facebook pixel की audience को आप कैसे use कर सकते हैं, अपनी किसी भी campaign के अंदर, जैसे क्या होता है कि यहाँ पर for example, मेरी कोई e-commerce website है, यहाँ पर मैंने conversion campaign चलाया, conversion campaign रन करने के बाद, जो भी action आया है मेरी website पर, मैं सबसे पहले उसको analyze करूँगा, अनलाइस करने के बाद, जितने लोगों ने मेरे page view करा है, जितने लोगों ने add to card करा है, जितने लोगों ने check list पर click करा है, जितने लोगों ने purchase करा है मैं उन सभी audience की यहाँ पर एक separate custom audience बना लूँगा मैं उसको भी use कर सकता हूँ और उस audience के साथ सथ उनका एक look-alike audience भी बना के मैं use कर सकता हूँ जिससे मेरे पास जो result आएगा वो effective आएगा वट होता क्या है गाई जो इतने अवेर नहीं वो क्या करते है और उसके बाद हम यहाँ पर mix audience का यूज करते है जो कि आपका detail targeting होता है उसको यूज करते हूँ जिससे आपका cost भी जादा आता है उससे budget भी मारा जादा वेस्ट होता है यह scenario हमने समझा है Facebook Pixel का आप इस तरीक से Facebook Pixel को use कर सकते है अपने business में और integration की बात है तो integration हम upcoming videos में देखेंगे ही सही और integration की बात है तो integration में आपको चार तरीके से बता है पहला होता है manually दूसरा होता है आपका plugin की तुरू तीसरा होता है आपका GTM के तुरू Google Tag Manager के तुरू जो चोथा होता आपका वो होता आपका पार्टनर integration की तुरू इन चारू की तुरू आप कैसे Facebook Pixel को integrate कर सकते हैं उसका link आपको description मिल जाएगा वहां से आप जा सकते हैं वहां से आप देख सकते हैं अगर आपको manually integrate करना अपनी website Facebook Pixel को आप कैसे करेंगे वह भी मिल जाएगा या फिर plugin के तुरू या फिर GTM के तुरू या फिर like partner integration के तुरू इन इस वीडियो इतना ही फिर मिलता आप सा नेक्स वीडियो में तिल देन थेंक्यू टेक्यार बाबाई